ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। Story name is Billionaire Husband and this story is begin from chapter 69 and guys don't forget to share your reviews and put on your earphones before starting the video for better experience. तो चलिए शुरू करते हैं। अब तक आपने पढ़ा, परिधि को ये समझ में आ गया था कि अधिराज उसे स्वरा समझ रहा है और इस हाल में अधिराज अभी जितना इमोशनल है और इतने दिनों से स्वरा से दूर है और अब परिधि को स्वरा समझकर कहीं वह बहक ना जाए ये सोचकर परिधि उसे खुद से दूर करने लगी, लेकिन परिधि के सर में चोट लगी थी इसलिए वह ज्यादा जोर नहीं लगा पा रही थी क्योंकि उसका सर अभी दर्द कर रहा था। पर अधिराज ने परिधि को बहुत ही टाइटली होल्ड करके हग किया हुआ था, जैसे अगर परिधि को छोड़ा तो वह उसे छोड़कर कहीं चली जाएगी, वह भी हमेशा के लिए। अधिराज ने एक साइड साउंड करते हुए कहा, अच्छा हुआ तुम आ गई, अब मैं तुम्हें कभी भी कहीं नहीं जाने दूंगा। कहते हुए अधिराज ने परिधि की गर्दन में अपना मुंह छुपा लिया। अब आगे, एक तो सर की चोट, ऊपर से अधिराज ने परिधि को इतना टाइटली हग किया हुआ था, परिधि उसे खुद से दूर हटाना चाहती थी, लेकिन अब अधिराज उसकी गर्दन को अपने होठों से छू रहा था। परिधि धीरे धीरे अधिराज को खुद से दूर करने की कोशिश कर रही थी, पर अधिराज ने परिधि को और टाइटली होल्ड करते हुए कहा, हग मी Swara as I hug you Swara, मुझे भी वैसे ही हग करो जैसे मैंने तुम्हें किया है। परिधि ने धीरे से कहा, mister Adhiraj, I am Paridhi not Swara. Adhiraj ने जैसे ही परिधि का नाम सुना वह हड़बड़ाते हुए उससे अलग हो गया और उसकी तरफ देखते हुए हैरानी से बोला, तुम तुम यहाँ क्या कर रही हो और स्वरा कहाँ है? लेकिन परिधि ने अधिराज की बात का कोई जवाब देने की बजाय सोफे से टिककर आंखें बंद कर ली। अधिराज के दिमाग में अभी अभी स्वरा का ख्याल था और उसे अचानक से अपने सामने न देखकर अधिराज को बेचैनी हो रही थी। ऊपर से परिधि उसकी बात का जवाब देने की बजाय सोफे पर लीन होकर आंखें बंद की हुई थी। धीरे धीरे अधिराज को ख्याल आया कि अभी अभी उसने क्या किया है और साथ ही साथ ये भी कि स्वरा को तो वह टू साल पहले ही खो चुका है, फिर भी जैसे तैसे उसने खुद को कंट्रोल करते हुए आलोक को कॉल करके परिधि के लिए डॉक्टर को बुलाने के लिए कहा। परिधि अधिराज के केबिन में बेहोशी की हालत में पड़ी हुई थी और डॉक्टर उसे चेक कर रहे थे, लेकिन अधिराज को परिधि की हालत से ज्यादा चिंता इस बात की थी कि अगर परिधि ने होश में आने के बाद अधिराज ने जो कुछ किया उसके कारण अधिराज का ट्रीटमेंट करने से मना कर दिया तो क्या होगा, क्योंकि डॉक्टर विश्वनाथ वालिया की बहन नलिनी की जिंदगी में अपना सब कुछ खो देने के बाद भी परिधि की वजह से आया हुआ बदलाव अधिराज देख चुका था। ऐसा नहीं था कि अधिराज पास्ट को पूरी तरह से भूल जाना चाहता था, लेकिन वह अपने पास्ट के साथ जीना सीखना चाहता था, उसे मेंटली हैंडल करना चाहता था। और इसीलिए जब तक वह ठीक ना हो जाए परिधि उसके आसपास रहे, ये बहुत जरूरी था। लेकिन आज अधिराज ने इमोशनल होकर जो हरकत की थी उसके बाद होश में आने के बाद परिधि शायद ही उसके पास रुके। यही सोच सोच कर अधिराज को टेंशन हो रही थी। डॉक्टर ने परिधि को चेक करने के बाद उसे कुछ इंजेक्शन दिए और अधिराज की तरफ देखते हुए कहा, मिस्टर खन्ना, मैंने इन्हें इंजेक्शन दे दिया है, जैसे ही इन्हें दर्द से राहत होगी इन्हें होश आ जाएगा। दूसरी तरफ मालती जी अधिराज और परिधि का घर पर इंतजार कर रही थी क्योंकि आज उन्हें शेखावत मेंशन डिनर के लिए जाना था। थोड़ी ही देर में अधिराज की कार खन्ना विला के बाहर खड़ी थी। परिधि कर से उतरने लगी, लेकिन तभी अधिराज ने दूसरी तरफ से आकर दरवाजा खोला और कहा, तुम रुको, मैं तुम्हें अंदर ले चलता हूँ। मैं ठीक हूँ मिस्टर अधिराज, मैं खुद अंदर जा सकती हूँ, परिधि ने अधिराज को रोकते हुए कहा। पर अधिराज ने उसे टोंट मारते हुए कहा, दिख रहा है कितनी ठीक हो। कहकर अधिराज ने परिधि को अपनी बाहों में उठा लिया और उसे खन्ना विला के अंदर लेकर जाने लगा। वही मालती जी ने जब परिधि को अधिराज की बाहों में देखा तो इससे पहले कि उनके दिमाग में कोई और ख्याल आता उन्हें परिधि के माथे पर बांधी बैंडेज दिखाई दी और वह चिंता करती हुई परिधि के बारे में पूछने लगी। अधिराज परिधि को सीधा उसके कमरे की तरफ ले गया और उसके बिस्तर पर लेटाते हुए कहा, बस अब आज कोई जासूसी नहीं, चुपचाप लेटी रहना। पर बेटा परिधि को हुआ क्या है, मालती जी ने परेशान होते हुए पूछा तो अधिराज ने कहा, मुझे नहीं पता माँ, जब ये ठीक हो जाएगी इसी से पूछ लीजिएगा। अधिराज पहले से ही इस बात को लेकर परेशान था कि परिधि को उसकी वजह से चोट लग गई, अब वह मालती जी को ये बात कैसे बताएं और उसके बाद उसने परिधि के साथ जो किया उसके बाद परिधि यहाँ रुकेगी भी या नहीं ये अधिराज नहीं जानता था। मालती जी परिधि का सर सहला रही थी, पर तभी कमरे में एक सर्वेंट आया और परिधि का हैंडबैग अधिराज को देते हुए कहा, सर ये ड्राइवर देकर गया है, मैम का मोबाइल रिंग कर रहा था। अधिराज ने हाँ में सर हिलाया और सर्वेंट को वहां से जाने के लिए कहा। तभी परिधि का मोबाइल दोबारा से रिंग होने लगा। परिधि ने अधिराज से अपना मोबाइल मांगा तो अधिराज उसे उसकी हेल्थ का ध्यान रखते हुए मोबाइल देने से मना करने लगा, लेकिन परिधि जिद करने लगी कि उसके लिए एक एक कॉल इम्पोर्टेंट होता है, क्या पता उसका भाई उसे कॉल कर रहा हो। परिधि की जिद के आगे और मालती जी का ऑर्डर सुनकर अधिराज ने परिधि का हैंडबैग उसके पास रख दिया। परिधि ने अपना मोबाइल उठाकर कॉल बैक किया और मोबाइल पर बात करने लगी। उसके बात करने से यह पता चल रहा था कि उसके पास किसी नेक्स्ट पेशेंट की अपॉइंटमेंट आ रही है। ये सुनकर ही अधिराज को धक्का लगा था कि शायद परिधि ने पहले ही अपना मोबाइल यूज करके कोई अपॉइंटमेंट एक्सेप्ट कर ली है जहां उसकी सैलरी लगभग फिफ्टी थाउजेंड है। लेकिन उसकी यह गलतफहमी दूर हो गई जब परिधि ने कहा, सर एक्चुअली मैं अभी ऑलरेडी किसी को हैंडल कर रही हूँ। मैं अभी मुझे इस केस में दो तीन महीने लग जाए, आप इस काम के लिए कम से कम मुझे थ्री महीने का समय दीजिए। थोड़ी देर के डिस्कशन के बाद परिधि ने कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया। अधिराज को इस बात का रिलैक्सेशन तो था कि कम से कम परिधि ने आज के आज उसकी जॉब नहीं छोड़ी, पर परिधि दो या तीन महीने में जाने वाली है ये सुनकर मालती जी का मुंह उतर गया था, क्योंकि बड़ी मुश्किल से उन्हें अपनी फैमिली में दो से तीसरा इंसान नजर आने लगा था। परिधि इन कुछ ही दिनों में उन्हें अपनी लगने लगी थी, क्योंकि आई तो वह यहाँ अधिराज को ठीक करने के लिए थी, लेकिन इसके लिए वह सबसे इंटरेक्ट कर रही थी। लेकिन वह परिधि को रोक भी तो किस हक से, यह सोचते हुए इससे पहले कि मल्टी की परिधि से कुछ कहती, अधिराज ने परिधि की तरफ देखते हुए गुस्से से कहा, मैं अभी तक ठीक हुआ भी नहीं हूँ और तुमने दूसरी अपॉइंटमेंट ले ली, यही है तुम्हारी प्रोफेशनलिटी, ऐसे कैसे काम करोगे तुम? पर मैंने उनसे ये भी कहा कि यह केस कंप्लीट करने के बाद ही मैं अगला कैसे हैंडल करूंगी। परिधि ने अधिराज की तरफ देखते हुए कहा तो अधिराज ने गुस्से से कहा, तो फिर तुमने ये कैसे डिसाइड कर लिया कि मैं दो तीन महीने में ठीक हो जाऊंगा, हो सकता है मुझे और समय लग जाए। मैंने जो कुछ भी कहा है अपने एक्सपीरियंस के बेस पर कहा है मिस्टर अधिराज। एक और बात, भले ही मैं एक टाइम पर एक ही पेशेंट को हैंडल करती हूँ, पर इसका मतलब यह नहीं कि अगर आप पूरी ज़िंदगी पेशेंट रहे तो मैं किसी और पेशेंट को ट्रीट ही नहीं करूँगी। थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा तो भी चलेगा, लेकिन अगर दो तीन महीने में मुझे आप में कोई बदलाव ही नज़र नहीं आया तो फिर मुझे अगला पेशेंट तो हैंडल करना ही पड़ेगा। परिधि ने अपना सर पकड़ते हुए कहा। तो अधिराज ने घमंड से कहा, तुम्हें नहीं लगता मुझे लंबे समय तक हैंडल करने में ही तुम्हारा फ़ायदा है, क्योंकि मेरे यहाँ तुम्हारी सैलरी चार लाख है जो कि तुम्हें अभी ऑफर की हुई सैलरी से कई गुना है, और अगर तुम्हें ये चार लाख भी काम लग रहे हैं तो मुझे बता देना, मैं तुम्हारी सैलरी बढ़ा दूंगा, पर तुम ही मेरे यहाँ तब तक काम करना पड़ेगा जब तक मैं पूरी तरह से ठीक नहीं हो जाता। लेकिन इस बार परिधि ने अधिराज के घमंड का जवाब घमंड से देने के बजाय प्यार से कहा, मिस्टर अधिराज आप पूरी तरह से ठीक है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, बात सिर्फ इतनी सी है कि आप अपने अतीत के साथ जीना नहीं सीख पा रहे हैं। आप मानेंगे नहीं पर ये सब सिर्फ दिमाग का खेल है, ना ही आप किसी को चाहकर याद रख सकते हैं और ना ही अपने चाहने से आप किसी को भूल सकते हैं। आप अपने अतीत को भूलना चाहते हैं जो आपके हाथ में नहीं है, लेकिन हाँ अगर आप चाहे तो अपने अतीत के साथ जीना सीख सकते हैं। परिधि के मुंह से यह सुनकर कि अधिराज पूरी तरह से ठीक है, उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, अधिराज को बहुत अच्छा फील हो रहा था। साथ ही साथ मालती जी को भी यकीन नहीं हो रहा था कि अधिराज के एंगर को भी परिधि ने कितने आराम से हैंडल कर लिया था। मालती जी ने अधिराज की तरफ देखते हुए कहा, बेटा विद्युत के घर डिनर के लिए तुम अकेले चले जाओ, मैं आज घर पर ही रुकूंगी परिधि का ध्यान रखने के लिए। वैसे अधिराज अकेले शेखावत मेंशन जाना तो नहीं चाहता था, मतलब विद्युत से मिलने में उसे कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन यहाँ तो उसकी पूरी फैमिली के साथ डिनर करने का सवाल था। लेकिन मालती जी की बात भी सही थी, क्योंकि परिधि के सर पर चोट आई थी। अधिराज मालती जी की बात का जवाब हाँ में देकर कमरे से बाहर जाने लगा, लेकिन तभी परिधि ने मालती जी की तरफ देखते हुए कहा, नहीं आंटी, आप लोग मेरी वजह से अपना प्लान कैंसिल मत करिए, आप एक काम कीजिए, जाकर अच्छे से तैयार हो जाइए और मैं भी रेडी होकर आती हूँ, मैं भी आप लोगों के साथ चलूंगी। नहीं, तुम हमारे साथ नहीं चल सकती, तुम्हारे सिर पर इतनी चोट आई है और वैसे भी उन लोगों ने सिर्फ मुझे और माँ को डिनर पर बुलाया है। अधिराज ने परिधि को साथ चलने से मना करते हुए कहा। परिधि ने बिस्तर से उठते हुए कहा, मुझे सर पर चोट आई थी इसलिए मैं थोड़ा लो फील कर रही थी, लेकिन इंजेक्शन के बाद से मुझे आराम है, इसलिए अब मैं अपनी ड्यूटी पर हूँ। और रही बात की उन लोगों ने सिर्फ आप दोनों को डिनर पर बुलाया है तो चिंता मत कीजिए, मैं वहाँ डिनर नहीं करूँगी, मैं अपना टिफिन यहाँ से ही लेकर चलूंगी। अब तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है ना मिस्टर अधिराज? अरे अगर उसे प्रॉब्लम है भी तो रहने दो, पर अगर तुम्हें ठीक महसूस हो रहा है और तुम चलना चाहती हो तो चलो। और भला एक इंसान के और खाना खाने से उनके खजाने में क्या घट जाएगा, और अगर फिर भी इसे दिक्कत है तो तुम मेरे हिस्से में से खा लेना। मैं ना एक काम करती हूँ, अपने कपड़े भी यही लेकर आ जाती हूँ, हम साथ में तैयार होंगे, मालती जी ने एक्साइटमेंट में कहा और अपने कपड़े लेने के लिए चली गई। पर अधिराज अभी भी परिधि के कमरे में ही खड़ा था। परिधि इंतजार कर रही थी अधिराज के जाने का, लेकिन जब अधिराज थोड़ी देर तक नहीं गया तो परिधि ने उसकी तरफ देखते हुए कहा, क्या आप जाइए यहाँ से, मुझे तैयार होना है। अधिराज परिधि से ऑफिस में अपने बिहेवियर के लिए माफी मांगना चाहता था और साथ ही साथ ये भी कंफर्म करना चाहता था कि कहीं परिधि अधिराज के उसे बिहेवियर के लिए बीच में ही उसका ट्रीटमेंट ना छोड़ दे। अधिराज मैं जैसे तैसे सोते हुए एक एक शब्द जोड़कर कहा, वह ऑफिस में मैंने तुम्हें स्वरा समझा, इसके लिए I am sorry. Sorry बोलने से कुछ नहीं होगा मिस्टर अधिराज, मुझे एक कमिटमेंट देना होगा कि यह गलती आपसे पहले और आखिरी बार हुई है। एक और बात, अगली बार मैं वीक फील करूं तब भी आप मुझे अपनी बाहों में नहीं उठाएंगे। मैं आपके घर में आपकी मेंटल वेलनेस के लिए रुकी हूं, इसका मतलब यह नहीं कि आप मुझे अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी समझें। परिधि ने सख्त लहजे में कहा, क्योंकि अधिराज ने जब परिधि को हक किया था तो परिधि बेहोश होने लगी थी।
इसीलिए उसे ये याद नहीं था कि अधिराज ने उसे किस भी किया था। तुमने मुझे उसे बात के लिए माफ़ कर दिया, थैंक यू सो मच, आज के बाद ऐसा कभी नहीं होगा, अधिराज ने रिलैक्स फील करते हुए कहा। पर परिधि और अधिराज की यह बात की अधिराज ने परिधि को हक किया था, यह मालती जी ने सुन ली थी और परिधि को अपनी बाहों में उठाकर तो अधिराज उनके सामने ही लाया था। उन दोनों के बीच और बातें हो जिससे ये पता चले कि और क्या क्या हुआ है। मालती जी चुपचाप दरवाजे पर खड़ी थीं। अधिराज परिधि के कमरे से बाहर जाने लगा तो परिधि ने अधिराज को रोकते हुए कहा, एक मिनट मिस्टर अधिराज। अधिराज को नलिनी से मिलने के बाद अब अपने लिए परिधि की इम्पोर्टेंस पता थी, इसीलिए वह रुककर बोला, हाँ बोलिए मिस परिधि, अगली बार मुझे आप चार लाख सैलरी देते हैं इस बात की धौंस मत दिखाएगा, क्योंकि अभी तक मैं आपसे एक पैसा नहीं लिया है, तो मैं जब चाहूँ जॉब छोड़ सकती हूँ और अगर आप मुझे सैलरी देंगे भी तो वह मेरे काम की सैलरी होगी, आपका एहसान या खैरात नहीं। मैंने दो तीन महीने का जो समय कहा है आपको ठीक करने का, अगर तब तक मैं आपको ठीक नहीं कर पाई तो आपसे कोई सैलरी नहीं लूंगी, क्योंकि चार लाख हो या फोर्टी, लेकिन परिधि अग्रवाल को सिर्फ अपनी सैलरी लेने की आदत है, खैरात नहीं। परिधि ने पूरे एटीट्यूड से अधिराज से कहा। परिधि का ये सेल्फ कॉन्फिडेंस देखकर अधिराज चुप रह गया था, क्योंकि परिधि ने उसकी कई गुना सैलरी जैसे उसके मुंह पर ही फेंक मारी हो। अधिराज ने परिधि को सैलरी अपने स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग ऑफर की थी, लेकिन उसे ये देखकर हैरानी हुई कि परिधि को जरूरतमंद होने के बावजूद उतनी बड़ी सैलरी में इतना भी इंटरेस्ट नहीं है जितना अधिराज को लग रहा था कि उसे होना चाहिए। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सकें। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।